जय सिया राम, जय जय राम। और ज्ञान भगति कर भेद सुनहु सुप्रवीण, जो सुनि होई राम पद प्रीति सदा अभिछीन। हे सुचतुर गरुड़ जी, ज्ञान और भक्ति का और भी भेद सुनिए, जिसके सुनने से श्री राम जी के चरणों में सदा अविच्छिन्न अर्थात एक तार प्रेम हो जाता है। जय सिया राम, जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, ध्रुवं सुदशरथ अजिर बिहारी। सुनहु तात यह अकथ कहानी, समुझत बनई न जाई बखानी। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। हे तात, यह अकथनीय कहानी अर्थात वार्ता सुनिए, यह समझते ही बनती है, कहीं नहीं जा सकती। जीव ईश्वर का अंश है, अतएव वह अविनाशी, चेतन, निर्मल और स्वभाव से ही सुख की राशि है। सो माया बस भयो गोसाई, बध्यो कीर मर कट की नाई। जड़ चेतन ही ग्रंथि परि गई, जदपि मृषा छूटत कठिनई। हे गोसाई, वह माया के वशीभूत होकर तोते और वानर की भांति अपने आप ही बंध गया। इस प्रकार जड़ और चेतन में ग्रंथि अर्थात गांठ पड़ गई। यद्यपि वह ग्रंथ मिथ्या ही है, तथापि उसके छूटने में कठिनता है। तब ते जीव भयउ संसारे, छूटन ग्रंथि न होई सुखारी। श्रुति पुराण बहु कहे उपाई, छूटन अधिक अधिक अरुझाई। तभी से जीव संसारी अर्थात जन्मने मरने वाला हो गया। अब न तो गांठ छूटती है और न वह सुखी होता है। वेदों और पुराणों ने बहुत से उपाय बतलाए हैं, पर वह ग्रंथि छूटती नहीं, वरन अधिकाधिक उलझती ही जाती है। जीव हृदय तम मोह विषेखी, ग्रंथि छूट किमि परई न देखी। अस संजोग ईश जब करई, तब हूँ कदाचित सो निरुअरई। जीव के हृदय में अज्ञान रूपी अंधकार विशेष रूप से छा रहा है, इससे गांठ देखी नहीं पड़ती, छूटे तो कैसे। जब कभी ईश्वर ऐसा संयोग उपस्थित कर देते हैं, तब भी कदाचित ही वह ग्रंथि छूट पाती है।
सात्विक श्रद्धा धेनु सुहाई, जो हरि कृपा हृदय बस आई। जप तप व्रत जम नियम अपारा, जे श्रुति कह शुभ धर्म अचारा। श्री हरि की कृपा से यदि सात्विकी श्रद्धा रूपी सुंदर गौ हृदय रूपी घर में आकर बस जाए, असंख्य जप तप व्रत यम और नियमादि शुभ धर्म और आचार अर्थात आचरण जो श्रुतियों ने कहे हैं। ते तृण हरित चरे जब गाई, भाव बच्च शिशु पाई पेन्हाई। नोई निवृत्ति पात्र विश्वासा, निर्मल मन अहीर निज दासा। उन्हीं धर्माचार रूपी हरे तृणों को जब वह गौचरे और आस्तिक भाव रूपी छोटे बछड़े को पाकर वह पहनावे। निवृत्ति सांसारिक विषयों से और परपंच से हटना नोई अर्थात गौ के दुहते समय पिछले पैर बांधने की रस्सी है। विश्वास अर्थात दूध दोहने का बर्तन है। निर्मल निष्पाप मन जो स्वयं अपना दास है अर्थात अपने वश में है, दुहने वाला अहीर है। परम धर्ममय पय दुही भाई, अवटे अनल अकाम बनाई। तोष मरुत तब क्षमा जुड़ावे, धृति सम जावनु दे जमावे। हे भाई, इस प्रकार धर्माचार में प्रवृत्त सात्विकी श्रद्धा रूपी गौ से भाव निवृत्ति और वश में किए हुए निर्मल मन की सहायता से परम धर्ममय दूध दुहकर उसे निष्काम भाव रूपी अग्नि पर भली भांति औटावे। फिर क्षमा और संतोष रूपी हवा से उसे ठंडा करे और धैर्य तथा शम अर्थात मन का निग्रह रूपी जामन देकर उसे जमावे। मुदिता मथै विचार मथनी, दम आधार रजु सत्य सुबानी। तब मथि काढ़ी ले नवनीता, विमल विराग सुभग सुपुनीता। तब मुदित अर्थात प्रसन्न रूपी, प्रसन्नता रूपी कमोरी में तत्व विचार रूपी मथनी से दम अर्थात इंद्रिय दमन के आधार पर दम रूपी खंबे आदि के सहारे सत्य और सुंदर वाणी रूपी रस्सी लगाकर उसे मथे और मथ कर तब उसमें से निर्मल, सुंदर और अत्यंत पवित्र वैराग्य रूपी मक्खन निकाल ले।
जोग अग्नि करि प्रकट तब कर्म शुभाशुभ लाई, बुद्धि सिरावे ज्ञान घृत ममता मल जरि जाई। तब योग रूपी अग्नि प्रकट करके उसमें समस्त शुभाशुभ कर्म रूपी ईंधन लगा दे। सब कर्मों को योग रूपी अग्नि में भस्म कर दे। जब वैराग्य रूपी मक्खन का ममता रूपी मल जल जाए, तब बचे हुए ज्ञान रूपी घी को अर्थात निश्चयात्मिका बुद्धि से ठंडा करे। जय सिया राम, जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवसु दशरथ अजिर बिहारी।